नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T group D result से संबंधित बहुत सारे साथियों के क्वेश्चन थे कि ये किस तरीके से जारी किया जाएगा, तो इससे संबंधित चेयरमैन साहब का बयान आ गया है और उन्होंने बता दिया कि क्या प्रोसेस रहेगा और किस तरीके से इस रिजल्ट को तैयार किया जाएगा। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। दोस्तों, बहुत सारे साथियों के डाउट थे कि रिज़ल्ट है वो डायरेक्ट फाइनल रिज़ल्ट आएगा या फिर पहले डीवी की जाएगी या फिर डीवी में सौ में से रिज़ल्ट आएगा या पचानवे से आएगा। तो सारे डाउट आज इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ जो आपका रिज़ल्ट है वो किस तरीके से तैयार किया जाएगा। ये चेयरमैन साहब ने बताया है। उन्होंने बताया कि जैसे ही आपका रिटर्न का रिज़ल्ट मतलब कंप्लीट हो जाएगा, N T H S S C को दे देगी, तो उसके बाद जो आपके पाँच नंबर और है वो जोड़ के आपका सौ में से टोटल रिज़ल्ट है वो तैयार किया जाएगा। ध्यान से सुनना सारी चीज़ें। और आपकी जो तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस पोस्ट है, पहले वो तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा टॉप को। उसके बाद हर एक कैटेगरी वाइज आपकी जो जो कट ऑफ बनेगी उसमें से पाँच पाँच नंबर माइनस करके जितने भी कैंडिडेट होंगे उन सबको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया जाएगा। यानी कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो आपके सोशियो इकोनॉमिक के एक्स्ट्रा नंबर है पाँच नंबर, उसको वेरीफाई करने के लिए पाँच नंबर नीचे वाली कट ऑफ को भी बुलाया जाएगा। मान लो उन्होंने एग्जाम्पल दिया था एक कि अगर जनरल की कट ऑफ मान लो इकहत्तर जाती है, यहाँ पे एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ, कुछ साथी कमेंट करने लग जाएंगे। अगर मान लो जनरल की कट ऑफ इकहत्तर जाती है तो डीवी के लिए छियासठ से ऊपर वालों को सबको बुला लिया जाएगा। उसमें चाहे आपके चालीस हज़ार हो, पचास हज़ार हो, साठ हज़ार हो, सत्तर हज़ार हो, नंबर का कोई लिमिट नहीं बताया, दो गुणा, चार गुणा, पाँच गुणा का। उन्होंने यही कहा सीधा कि जो टॉप तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस पोस्ट जैसे सेलेक्ट करेंगे तो कैटेगरी वाइज जैसे S C B C general जो भी कट ऑफ बनेगी उसमें से पाँच माइनस करके जितने भी कैंडिडेट होंगे पाँच नंबर कम वाले उन सबको बुला लिया जाएगा। उसके बाद सबकी पाँच नंबर की वेरिफिकेशन होगी और पाँच नंबर की वेरिफिकेशन भी सुन लिए कैसे होगी। <clears throat> एक तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे खुद वो, जो आपको तहसीलदार से वेरीफाई करवा के ले जाना है। दूसरा आपका पीपीपी से भी वेरीफाई होगा और तीसरा उन्होंने बताया तीसरे नंबर का प्रोसेस, उसमें आपकी सीआईडी के थ्रू भी जांच की जाएगी। यानी कि आपके घर जाके जो जांच करते हैं वो पुलिस के थ्रू करवाते हैं या सीआईडी से या किस प्रोसेस से करवाते हैं, आपके मतलब ग्राउंड लेवल तक की जांच की जाएगी। और उन्होंने बताया कि ग्रुप डी में एक भी कैंडिडेट को हम फर्जी के पाँच अंक नहीं लेने देंगे, हंड्रेड परसेंट सही से चेक करेंगे। और ये चीज़ आपको भी पता है कि कोर्ट में मामला फंसा हुआ है तो एचएससी ऐसी गलती नहीं करेगी। तो जिन साथियों ने अगर गलती कर भी रखी है, गलती से पाँच नंबर ले रखे हैं, तो एचएसएससी आपको एक मौका ज़रूर देगी। उस मौके में आप अपने नंबर हटवा लेना, वरना क्या होगा आपको नौकरी तो मिलेगी नहीं और अगले पाँच साल सॉरी तीन साल के लिए आप बाहर भी हो जाओगे। ये भी बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी क्योंकि अभी आगे विधानसभा चुनाव के लिए अगला सीईटी भी होना है और उसमें तीस से चालीस हज़ार वैकेंसी और भी आने वाली है, तो आप उनसे भी हाथ धो बैठोगे और ये नौकरी आपको मिलनी नहीं है। तो कोशिश हो, जहाँ तक कोशिश करें कि यदि आपकी इनकम एक अस्सी से ज़्यादा है तो आप ईमानदारी से नंबर छोड़ दोगे, बहुत अच्छा रहेगा, वरना आपके साथ कुछ भी हो सकता है। मेरी तो राय यही है, बाकी आप अपनी राय कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।